अक्षय तृतीया के दिन घटी थीं ये तेरह पौराणिक घटनाएं, जिसके बारे में आपने कभी नहीं सुना होगा। अक्षय तृतीया का पर्व हर साल वैशाख शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। इस दिन अब्बूज मुहूर्त रहता है, यानी इस दिन मुहूर्त देखने की जरूरत नहीं, पूरे दिन ही मुहूर्त रहता है। इस बार अक्षय तृतीया 10 मई 2024 शुक्रवार के दिन रहेगी। आइए जानते हैं इस दिन घटने वाली तेरह पौराणिक घटनाओं के बारे में। एक, इस दिन भगवान नर नारायण सहित परशुराम और हयग्रीव का अवतार हुआ था। दो, इसी दिन ब्रह्मा जी के पुत्र अक्षय कुमार का जन्म भी हुआ था। तीन, इस दिन यक्षराज कुबेर को खजाना मिला था। चार, एक मान्यता के अनुसार इसी दिन मां गंगा का अवतरण भी हुआ था। पांच, इसी दिन सुदामा भगवान कृष्ण से मिलने पहुंचे थे। छह, प्रथम तीर्थंकर आदिनाथ ऋषभदेव जी भगवान के तेरह महीने का कठिन उपवास का पारणा इक्षु गन्ने के रस से किया था। सात, इसी दिन बद्रीनारायण के कपाट भी खुलते हैं, जगन्नाथ भगवान के सभी रथों को बनाना प्रारंभ किया जाता है। आठ, अक्षय तृतीया के दिन ही वृंदावन के बांके बिहारी जी के मंदिर में श्री विग्रह के चरणों के दर्शन होते हैं। नौ, इसी दिन भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर के पूछने पर यह बताया था कि आज के दिन जो भी रचनात्मक या सांसारिक कार्य करोगे उसका पुण्य मिलेगा। दस, इसी दिन सतयुग और त्रेता युग का प्रारंभ हुआ था और द्वापर युग का समापन भी इसी दिन हुआ। ग्यारह, अक्षय तृतीया के दिन से ही वेदव्यास और भगवान गणेश ने महाभारत ग्रंथ लिखना शुरू किया था। बारह, आदि शंकराचार्य ने कनकधारा स्तोत्र की रचना की थी। तेरह, मान्यतानुसार इसी दिन महाभारत की लड़ाई खत्म हुई थी। अक्षय तृतीया का महत्व। अक्षय तृतीया को अनंत अक्षय अक्षुण्ण फलदायक कहा जाता है, जो कभी क्षय नहीं होती उसे अक्षय कहते हैं। बताया जाता है कि वर्ष में साढ़े तीन अक्षय मुहूर्त है, जिसमें प्रथम व विशेष स्थान अक्षय तृतीया का है। इसी दिन भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर के पूछने पर यह बताया था कि आज के दिन जो भी रचनात्मक या सांसारिक कार्य करोगे उसका पुण्य मिलेगा। इस दिन को स्वयं सिद्ध मुहूर्त माना गया है। अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।